भोजपुरी की अमीशा पटिल की जाने वाली अभिनेती नीलू शंकर सिंग की फिल्म दिल्दार का मुंबय में मुहरत किया गया फिल्म को लेकर नीलू शंकर सिंग काफिय उतसाहिद नजर आई और उन्होंने फिल्म के बारे में बताया कि हमारी फिल्म दिल्दार एक बहुत ही प्यारी कहानी पर आधारित है जो फैमिलियर लव स्टोरी बेस्ट है बाकी आप लोग खुछ समझ सकते है जब फिल्म का टाइटल ही दिल्दार है तो पूरी फिल्म भी दिल्दार होगी उन्होंने बताया कि उनके साथ इस फिल्म में में लीड में दिपक दिल्दार है जोनोंने भोष्पुई संगीत प्रेमियों के लिए कई सारे सुपर हिद गाने दिये है और इनके साथ में दुबारा स्क्रिंशर करने जा रही हूँ मुझे उम्मीद है कि आंदोरगी क्यामिस्ट्री आप सभी को बेहत पसंद आएगी ऐसा ही आप सभी दर्शक अपना प्यार और आशिरवाद अपने निलु शंकर पर बनाये रहे आपको बता दे कि इस फिल्म का निर्मान GST फिल्म के बैनल तले हो रहा है जिसके निर्माता आनंगिरी, संदीब गुप्तावर सुनी लिया दो है और निर्देशन दिनेश पाल कर रहे है फिल्म के कहानी को अनेल विश्वगर्मा ने लिखा है बात करें निर्व शंकर सींग के फिल्म इगराफ की तो निर्व शंकर सींग ने भूषपुल इचिन जगत में कई बैदरीन पारिमारी फिल्में की है जिन में से कुछ रिलीज हो गई है और कुछ रिलीज होना बागी है